नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। मिनिमम पेंशन 7500 और महंगाई भत्ते पर आ गई धमाकेदार खबर। पेंशन बढ़ोतरी पर मीटिंग हुई खत्म। 2 जुलाई 2019 की लेटेस्ट खबर। जी हाँ दोस्तों, EPS 95 pension भोगियों के लिए काफ़ी बड़ी खबर निकल के आ रही है। तो पूरी और सही जानकारी के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको हमेशा मिलती रहेगी। दोस्तों, बड़ी खबर को जाने इससे पहले एक और लेटेस्ट खबर निकल के आ रही है। EPS 95 pension भोगियों के लिए नेशनल एजिटेशन कमेटी के द्वारा ये लेटेस्ट लेटर लिखा गया है एक जुलाई दो हज़ार उन्नीस को माननीय प्रधानमंत्री महोदय को। EPS 95 पेंशनर्स की मांगों को मंजूर करने हेतु श्रृंखला अनशन का एक सौ दिन। इसमें बताया गया कि हमारे संगठन ने EPS 95 पेंशनर्स की मांगों को मंजूर करने हेतु पिछले दो सालों से तहसील स्तर से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक कई आंदोलन किए हैं, जिसमें 1 दिसंबर 2017 से 7 दिसंबर 2017 और दिनांक 4 दिसंबर 2018 से 7 दिसंबर 2018 के दिन आंदोलन व 27 फरवरी 2019 को जंतर मंतर से माननीय प्रधानमंत्री जी कार्यालय तक मोर्चा भी शामिल हैं। और दोस्तों, अगर आप भी मिनिमम पेंशन 7500 प्लस महंगाई भत्ते का समर्थन करते हैं, उसको लागू कराना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो को बीच में बंद बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आगे हम आपको बताने वाले हैं कि श्रम मंत्री जी की तरफ से बैठक में क्या निर्णय लिया गया है। और दोस्तों, आगे इसमें बताया गया कि सरकार द्वारा प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत तीस साल तक हर माह सौ रुपये अंशदान देने पर तीन हज़ार रुपये मासिक पेंशन देने की योजना है। हम E P S ninety five pension धारकों के औसतन तीस से पैंतीस साल तक हर माह पाँच सौ इकतालीस रुपये अंशदान के रूप में जमा कराया जाता है। फिर हमें केवल 200 से पच्चीस सौ रुपये तक पेंशन ही क्यों मिलती है? हमें आशा है कि इस भेदभावपूर्ण नीति पर आप ज़रूर विचार करेंगे। और दोस्तों, आगे यहाँ पे प्रधानमंत्री जी को रिक्वेस्ट किया गया है कि श्रम तथा रोजगार मंत्रालय द्वारा सीबीटी की बैठक बिना विलंब बुलाकर मिनिमम पेंशन 7500 किया जाए तथा इसके ऊपर महंगाई भत्ते को भी मंजूरी दी जाए। यदि महंगाई भत्ते को जोड़ने में कुछ तांत्रिक बाधाएं आती हैं तो महंगाई भत्ते की राशि को मिनिमम पेंशन में समाविशिष्ट कर पेंशन राशि घोषित की जाए। आगे इन्होंने कहा कि epfo के दिनांक 31 मई 2017 के अंतिम पत्र को, जिसके लिए सीबीटी की व श्रम मंत्रालय की किसी भी प्रकार की मंजूरी नहीं ली गई, तुरंत वापस लिया जाए और सभी EPS 95 pension भोगियों को मेडिकल की सुविधाएं दी जाएं और जो पेंशन भोगी इस स्कीम में नहीं है उसको इस स्कीम में शामिल किया जाए, अन्यथा उनको मिनिमम पेंशन के तौर पर पाँच हज़ार रुपये की राशि दी जाए। आगे इन्होंने कहा कि हम आपको विनम्रतापूर्वक यह बताना चाहते हैं कि हमारी सभी मांगें epfo के पेंशन फंड से पूरी की जा सकती हैं। अतः आपसे निवेदन है कि आप उपरोक्त कार्यवाही कर हमें कृतार्थ करें, अन्यथा देश के 60 से 80 साल उम्र के ज्येष्ठ नागरिकों को मजबूरन आंदोलन तीव्र करना पड़ेगा। दोस्तों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, सांसदों के समूह ने आज श्रम मंत्री श्री संतोष कुमार गंगवार जी से मुलाकात कर मिनिमम पेंशन 7500 प्लस महंगाई भत्ते और अन्य जो भी मांगे हैं EPS 95 pension भोगियों के संदर्भ में, उनको यहाँ पे अवगत कराया है। और श्रम मंत्री श्री संतोष कुमार गंगवार जी ने आश्वासन दिए हैं कि बहुत ही जल्द इस संदर्भ में औपचारिक बैठक होने की संभावना है, उन्होंने आश्वासन दिया है। और उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही EPS 95 pension भोगियों को कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये पत्र भी श्रम मंत्री जी को सौंपा गया है। EPS 95 pension भोगियों की जो मांगे हैं उसी के संदर्भ में माननीय सांसद महोदयों के द्वारा। तो ये थी पेंशन बढ़ोतरी के संदर्भ में कुछ लेटेस्ट अपडेट। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको हमेशा मिलती रहेगी। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।